Hello friends, Java programming lecture में आज का टॉपिक है Inheritance. Inheritance का एक्चुअल मतलब है कि पहले से कुछ बना हुआ है उसको रीयूज करना। बेसिक कॉन्सेप्ट यही है कि कोई चीज़ बना हुआ है तो उसको रीयूज कर लेते हैं हम। रीयूज क्यों करते हैं? तो the mechanism of deriving a new class from an old one is called inheritance. पहले से बना हुआ है उसको से हम कुछ नया एक्सेस कर रहे हैं, उसका भी यूटिलाइजेशन रीयूज कर रहे हैं और कुछ नया भी बना रहे हैं, या उसी को रीयूज, आप रीयूज करने का मतलब ऑलरेडी बना हुआ है, सेम यूज तो होगा नहीं, कुछ ना कुछ उसमें बदलाव करना है। तो पहले से जो काम किए गए हैं उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करते हुए और कुछ नया एडिशनल अगर हम जोड़ना चाहें तो इसी को हम बोल रहे हैं inheritance. The old class is known as base class. दो तीन टर्म है जो आपको ध्यान में रखना है। Term base class, super class और पेरेंट क्लास, ये तीन में से कुछ भी हो सकता है। And the new one is called the sub class, derived class और चाइल्ड क्लास। तो ये सारे टर्म एक ही हैं, बुक में कहीं भी पढ़ेंगे, क्वेश्चन में पढ़ेंगे तो इस बात का ध्यान रखेंगे आप। कहीं पर क्वेश्चन में बेस क्लास होगा, सुपर क्लास होगा या पेरेंट क्लास होगा तो उसको आप ओल्ड क्लास मानेंगे और न्यू जो उसके सहयोग से क्रिएट करेंगे उसको हम बोलते हैं सब क्लास, डेराइव्ड क्लास या चाइल्ड क्लास। अब Inheritance का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है? जैसे देखिए, मान लेते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन की बात हम करें तो एम्प्लॉय होंगे। एम्प्लॉय में बेसिक इंफॉर्मेशन हमारे पास है ई एम्प्लॉय आईडी और ईएमपी नेम। अब किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, अब मान लेते हैं एबीसी ऑर्गेनाइजेशन है, तो एबीसी ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉय, नंबर ऑफ एम्प्लॉय कुछ भी हो सकता है, मान लें हंड्रेड एम्प्लॉय है, तो हर एम्प्लॉय का आईडी और नेम तो होगा। लेकिन अब जरा सा देखिए कि इस एम्प्लॉय को अगर हम अलग-अलग ग्रुप में बांट दें, अगर हम इंस्टीट्यूशन की बात करें तो टीचर की बात होगी और इधर एडमिनिस्ट्रेशन के लोग होंगे, यहीं पे नॉन टीचिंग स्टाफ हो सकते हैं। अब देखिए टीचर हो और भी अदर कोई स्टाफ हो, नॉन टीचिंग स्टाफ हो या एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हों, सारे लोग तो एबीसी के एम्प्लॉय ही हैं। तो एक क्लास हमने ये बना लिया है। अब अगर टीचर है तो टीचर में कुछ फीचर और जोड़ने हो सकते हैं। टीचर का एम्प्लॉय आईडी और एम्प्लॉय नेम तो होगा। अब इसके साथ इसमें एम्प्लॉय आईडी के अलावे हम सब्जेक्ट, पब्लिकेशन, इनका डिपार्टमेंट आईडी, डिपार्टमेंट आईडी और डिपार्टमेंट नेम, नेम, कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर अगर हमारा, हमारे प्रोग्राम में आता है तो हम क्या करेंगे। अब हमारे पास एक विकल्प है कि या तो हर, अब टीचर भी एम्प्लॉय है तो टीचर का एम्प्लॉय आईडी यहाँ क्रिएट करें, नेम क्रिएट करें, हर स्टाफ के साथ यही काम करें, एडमिनिस्ट्रेशन में जो लोग हैं उनके लिए भी काम करें। फिर डिपार्टमेंट आईडी की बात होगी, डिपार्टमेंट नेम की बात होगी, अकाउंट सेक्शन में स्टाफ है, एडमिनिस्ट्रेशन में है, एग्जामिनेशन में है। अब आप ज़रा सा विचार कीजिए कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड फीचर में रीयूजेबिलिटी बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसी रीयूजेबिलिटी के फीचर को ही हम बोलते हैं Inheritance. इससे फ़ायदा क्या होगा कि एक बार कोई एम्प्लॉय आईडी हमने बना दिया, मान लेते हैं क्लास बनाया एम्प्लॉय, अब इस क्लास में अपना एम पी I D, ये हमारा जो हो गया बेस क्लास हो गया या सुपर क्लास। अब नेक्स्ट जब हम टीचर का बनाएंगे क्लास, तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हमको इस क्लास को एक्सेस करना है। तो इस क्लास को एक्सेस करने के लिए हमारे पास फीचर है, इसको ज़रा सा एक्सटेंड, एक्सटेंड, अब यहाँ पर एम्प्लॉय, अगर इस तरह से हम रेफरेंस दे दें तो एक बात ध्यान में रखेंगे आप कि ये एक्सटेंड्स है, E X T N D S, S छूटना नहीं चाहिए। एक्सटेंड्स जो है वो कीवर्ड है, वो एक्चुअल में Inheritance का एक तरह से कमांड है, कीवर्ड है। जो ही आप एक्सटेंड करते हैं तो इस क्लास के फीचर भी अब इस न्यू क्लास में, जो टीचर नाम का क्लास बना है, जो सब क्लास है, ये तो सुपर क्लास है, बेस क्लास है, और यहाँ पर जो डेराइव हमने किया तो इसके सारे फीचर को इस क्लास में हम यूज कर सकते हैं, रीयूज कर सकते हैं, अलग से कोडिंग करने की ज़रूरत नहीं है। अब ऐसा नहीं है कि इसमें सिर्फ इसी के फीचर को इस्तेमाल करेंगे या इसी के फंक्शन का इस्तेमाल करेंगे, मेथड का इस्तेमाल करेंगे, हम अपना मेथड इसमें और ऐड कर सकते हैं। यही बेसिक कॉन्सेप्ट है Inheritance का। तो एक्सटेंड की, एक्सटेंड्स कीवर्ड याद रखेंगे आप। एक्सटेंड्स कीवर्ड से आप किसी भी क्लास को इनहेरिट कर सकते हैं। अब जावा में क्या-क्या फीचर है जरा सा देख लिया जाए। इसको जरा हम मिटा लें। अब यहाँ पर सबसे पहला है सिंगल Inheritance. सिंगल Inheritance का मतलब है ये हमारा बेस क्लास हो गया और ये हमारा सब क्लास हो गया।
मतलब एक बेस क्लास उससे एक हमने सब क्लास बना लिया। सिंगल पेरेंट चाइल्ड का जो कॉन्सेप्ट है वो होता है single inheritance, only one super class. ठीक है, अब इसी में जरा सा देखिए, अगर हम इससे बढ़ के यहाँ पर हम एक और सब क्लास बना लें तो इस सब क्लास के लिए तो सुपर हो गया, इसके लिए और इसके लिए सुपर ये हो गया। तो इसको हम लोग बोलते हैं multi level inheritance. Single level inheritance और मल्टी लेवल Inheritance, मतलब बीच में कोई ऐसा भी क्लास है जो किसी न किसी बेस क्लास का डेराइव्ड क्लास है और ये किसी डेराइव्ड क्लास के लिए बेस क्लास भी है। ये, ये कॉन्सेप्ट आपको सिंगल और मल्टी लेवल Inheritance समझ में आ गई, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। कई बार ऐसी स्थिति आती है कि हम इसी क्लास से एक बेस क्लास हमने बनाया, एक दूसरा बेस क्लास बना लिया, एक और बेस क्लास बना लिया, मतलब sub class one, sub class two, sub class three. अगर ये कॉन्सेप्ट है तो इसको हम लोग बोलते हैं hierarchical class, hierarchical intelligence inheritance. One super class many sub class. ये सुपर क्लास एक है और यहाँ पर मेनी हमारे सब क्लास हैं। इसको इस, इस तरह से हम यहाँ हटा भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इस तरह का काम भी कर सकते हैं। और एक जो बेसिक क्लास है इसमें क्या होता है, जावा इन तीनों को सपोर्ट करता है, ये ध्यान रखेंगे। Single inheritance, multi level inheritance या हायरार्किकल Inheritance को जावा सपोर्ट करता है। लेकिन ये जो क्लास है जिसको मल्टीपल Inheritance बोलते हैं, ये जावा सपोर्ट नहीं करता है। ऐसा नहीं है कि जावा में मल्टीपल Inheritance का हम फीचर यूज नहीं कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए टर्म है इंटरफेस। यहाँ पर मल्टीपल Inheritance का मतलब होता है सेवरल सुपर क्लास, मतलब ये हमारा सुपर क्लास हो गया और इन सब का फीचर अगर हम एक ही सब क्लास में डालना चाहें तो आप समझ सकते हैं ये super one, super two, super three और ये हो गया बेस क्लास। ये जो व्यवस्था है ये जावा सपोर्ट नहीं करता है, ये ध्यान में रखेंगे। जावा में इसके लिए अलग प्रोविज़न है जिस पर डिस्कशन आगे इंटरफेस टॉपिक में हम करेंगे, लेकिन इस बात को आप ध्यान में रखेंगे कि सिंगल इनहेरिटेंस, हायरार्किकल इनहेरिटेंस मतलब only one super class, one super class many sub class, और डिराइव्ड फ्रॉम ए डेराइव्ड क्लास मतलब मल्टी लेवल इनहेरिटेंस को जावा सपोर्ट करता है। मल्टीपल इनहेरिटेंस जिसमें सेवरल सुपर क्लास हो और सिंगल बेस क्लास हो, इसको जावा सपोर्ट नहीं करता है। तो इससे संबंधित प्रोग्राम तो आपके पास दिया गया है, आप उस प्रोग्राम को देखेंगे, कोई दिक्कत होगी तो इस पर आगे भी डिस्कशन करेंगे। लेकिन ये बेसिक कॉन्सेप्ट है जो आपको इनहेरिटेंस में याद रखना है। एग्जामिनेशन में अगर पूछा जाए तो इसको डिटेल में आप एक्सप्लेन कर पाने की स्थिति में होंगे, हम आशा रखते हैं। इसको समझेंगे, वीडियो को बार-बार देखेंगे, अगर कोई दिक्कत होगी तो आप कांटेक्ट करेंगे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।